सबको नमस्कार आज से लॉकडाउन का अगला चरण शुरू हो रहा है और केंदर सरकार ने अपनी गाइडलाइन्स भेजी हैं केंदर सरकार की गाइडलाइन्स के मताबिक जो जो केंदर सरकार ने उसमें धील देने के निरने लिये हैं उसके मुताबिक दिल्ली सरकार ने ये निरने लिये हैं। अभी तक जितनी चीजें खोली जा चुकी हैं वो खुली रहेंगी। इसके अलावा बारबर और सलून की दुकाने खोलने का निरने लिया गया है। स्पान ही खोला जाएगा अभी। किवल बारबर और सलून की दुकाने खोली जा रही हैं। आटो, इरिक्षा, ये जितने ग्रामीन सेवा, ये जितने वहिकल्स हैं, इसमें एक दिक्कत आ रही थी। माली जीए, हमने कहा भी आटो में एक ही सवारी चलेगी एक बार में। अब एक परिवार से पती, पत्नी और एक बच्चा अगर घर से निकले, तो अब वो पती अलग आटो में बैठेगा, पत्नी अलग आटो में और बच्चा अलग आटो में। इसकी वज़े से कई जगे से सुझाव आये थे कि ये थोड़ा सा इंप्रैक्टिकल हो रहा है। तो चूंकि केंद्र सरकार ने भी इसके उपर कोई restriction नहीं रखा है, तो इस किसम के restriction हम भी हटा रहे हैं। केंद्र सरकार ने निरने लिया है कि रात को 9 बजे से सुबह 5 बजे तक essential services को छोड़ के बाहर कोई नहीं निकलेगा। दिल्ली सरकार भी वो निरने लागू करने जा रही है। अभी तक ये था कि four wheelers में केवल driver के लावा दो लोग बैठेंगे और scooter पे पीछे कोई सवारी नहीं बैठेंगी। लेकिन केंद्र सरकार ने अब इस को हटा दिया है इस condition को तो दिल्ली सरकार भी केंद्र सरकार के निरने के अनुसार उसको हटा रही है। मार्केट्स में अभी तक हम लोगों ने odd even लागू किया था कि एक दिन odd दुकाने खुलेंगे एक दिन even दुकाने केंद्र सरकार के guidelines में इस तरह की कोई condition नहीं है तो अब मार्केट्स में सभी दुकाने खुलेंगे। पिछली बार केंद्र सरकार ने कहा था कि इंडस्ट्री इंडस्ट्रील एरिया में staggered timings लागू किये जाएंगे। तो हमने भी उसी के साफ़ से staggered timings किये थे लिकिन अब केंद्र सरकार ने वो निरने हटा दिया तो दिल्ली में भी industries अब सारी industries खुल सकेंगे। अब मैं आपके सामने एक महत्वपून विशे रखना चाहता हूँ और इस पे आप लोगों का मुझे मार्क दर्शन चाहिए आज तक मुझे आप लोगों का बहुत सनेह मिला बहुत प्यार मिला बहुत विश्वास मिला और उसी के भरोसे आज जितने काम हम लोग कर पा रहे हैं आपके विश्वास और आपके सनेह की वजए से ये सारे काम दिल्ली के अंदर इतने सारे काम हो पा रहे हैं, मेरे पास समय समय पर काफी कठिन चनौतियां आई, कई बार उनके समधान नहीं होते थे, ऐसे समय पर मैं कई बार आप लोगों के समक्ष आया, आप लोगों से मार्ग दर्शन लिया आप लोगों से सुझाव लिये समय समय पे आप लोगों ने जो मार्ग दर्शन किया उसको हम लोगों ने लागू भी किया जैसे आपने कहा हमने लागू किया कुछ दिन पहले आप लोगों से सुझाव मांगे थे कि दिल्ली में लॉकडाउन में धेल दी जानी चाहिए कि नहीं दी जानी चाहिए और भरपूर सुझाव आए, पांच लाख लोगों ने सुझाव दिया, आज आपका सुझाव एक बहुत महत्वपून विशह पर आप लोगों का मार्गदर्शन चाहिए, क्या दिल्ली के इपॉर्टन आस्पेक्ट है, दिल्ली के अंदर करोना के केसेज काफी बढ़ रहे हैं, रोज हम देखते हैं कि दिल्ली में करोना के केसेज बढ़ते जा रहे हैं, मैंने इसके बारे में कहा कि दिल्ली में करोना के केसेज बढ़ रहे हैं, ये चिंता का विशह तो है, लेकि गबराने की ज़रूरत नहीं है। यह मैं इसलिए कह पाया क्योंकि दिल्ली के अंदर पिछले पांच सालों में आपकी सरकार ने दिल्ली के अस्पतालों में और स्वास्थ सेवाओं में खूब पैसा इन्वेस्ट किया है। अब भूत पूर्व विकास हुआ है दिल्ली के स्वास्थ सेवाओं में। आज उसी की वज़े से जब करोना की महमारी की वज़े से देश के और दुनिया के कई हिस्सों के अंदर उनकी स्वास्थ सेवाएं बिलकुल ध्वस्त हो गई, कॉलाप्स कर गई। आज दिल्ली में बढ़ते हुए केसेज के बावजूद आपका मुख्यमंत्री आपको विश्वास दिलाता है कि अगर आपके घर में करोना हो गया, तो चिंता मत करना आपके लिए बेड है, हमने आपके लिए बेड का इंतजाम कर लिया है। और ये 9500, पांच जून तक 9500 बेड का इंतजाम हो जाएगा, जबकि आज की डेट में में रिखल से 2300-2400 पेशेंट्स हैं आज ही। तो 2300-2400 पेशेंट्स के अगेंस्ट में हमने 9500 बेड का इंतजाम होगा। ये कौन से अस्पताल में कितने बेड खा लिए हैं, कितने वेंटिलेटर खा लिए हैं, एक तो है कि मैं वैसी हवा में बात कर लूँ, लेकिन अब आपको एप के जरीए भी ये पता चल जाएगा, एप तयार हो चुका है, उसको कल लॉंच कर रहे हैं। कल सुबह उसको लॉंच करेंगे, आप उस एप को डाउनलोड कर लेना और आपको पता चल जाएगा कि किस अस्पताल के अंदर कितने बेड खा लिए हैं, और अगर आपके घर में करो ना हो तो आप वहाँ जा सकते हैं। लेकिन अगर हमने बॉर्डर्स खोल दिये, तो पूरे देश भर से लोग दिल्ली इलाज कराने के लिए आते हैं। क्यूं आते हैं? दो कारणों से दिल्ली आते हैं। एक कारण कि दिल्ली की स्वास्त सेवाएं आज पूरे देश में किसी भी राज्जे से या किसी भी शेहर से सबसे ज़ादा अच्छी हैं, पूरे देश में सबसे अच्छी स्वास्त सेवाएं आपको दिल्ली में मिलती हैं, तो पूरे देश भर से लोग इलाज कराने हाथ हैं और दूसरा कि दिल्ली के अंदर सरकारी अस्पतालों में सब कुछ मुफ्त है आपका दस लाख रुपे का भी अगर कोई ऑपरेशन होगा तो वो भी मुफ्त है तो पूरे देश भर से लोग यहां इलाज कराने आते हैं जैसे हम बॉडर्स खोलेंगे देश भर से लोग अपना इलाज कराने के लिए दिल्ली में आएंगे जो आज मैं आपको कह रहा हूं कि साड़े नौ हजार बेड्स हम लोगों ने आपके लिए रख्या हुए अगर करोना हो जाता है जबकि आज दिल्ली में केवल तेईस सो पे खोलने चाहिए या नहीं खोलने चाहिए कुछ लोगों का कहना बॉर्डर्स खोल देने चाहिए लेकिन दिल्ली के अस्पतालों को केवल दिल्ली के लोगों के लिए दिल्ली में रहने वाले लोगों के लिए दिल्ली में जो लोग रह रहे हैं उनके लिए उनके इलाज के लिए दिल्ली के अस्पतालों को इस्तेमाल किया जाए, उनके लिए रिजर्व किया जाए. लेकिन दिल्ली तो दिलवालों की है, दिल्ली तो सबकी है, दिल्ली तो देश की राजधानी है, दिल्ली तो केरला वालों की भी है, तमिलाडो वालों की भी है, यू इस लोगों का सुझाव है कि जब तक करोना है, तब तक के लिए कम से कम, दिल्ली के एस्पतालों में केवल दिल्ली में रहने वाले लोगों का इलाज होना चाहिए, क्या होना चाहिए, बहुत सारे सुझाव है, मुझे आप से मार्दर्शन चाहिए और हमें क्या करना देजें, शुक्रवार को पांच बजे तक आपके सुझावों का इंतजार रहेगा, आप मुझे अपने सुझाव वाटसेप कर सकते हैं, वाटसेप नंबर है डबल एट, डबल जीरो, डबल सेवन, डबल टू, वाटसेप नंबर है डबल एट, डबल जीरो, डबल जीरो, डबल सेवन, डबल टू, इमेल है डेली सीम, डॉट सजेशन्स, एट जीमेल डॉट कॉम, इमेल है डेली सीम, डॉट सजेशन्स, एट जीमेल डॉट कॉम, और अगर आपके पास वाटसेप नहीं है, अगर आपके इस नंबर पे फोन कर सकते हैं और अपना सुझाव छोड़ सकते हैं आपके आवाज रेकॉर्ड हो जाएगी 1031, 1031 डायल कीजिएगा आप अपने सुझाव छोड़ सकते हैं, फिलहाल एक हफते के लिए हम दिल्ली के बॉर्डर सील कर रहे हैं, एसेंशल सर्विसेज जारी रहेंगी, सरकारी ओफिसेज जो हैं वो आईकार्ड के बेसेज पर आ जा सकेंगे, पास लेकर आया जा सकेगा, तो फिलहाल एक हफते के लिए हम अपने बॉर्डर सील कर रहे हैं, उसके बाद जो सुझाव आएंगे, जो आप मार्क दर्शन सभी के सुझावों के अधार के ऊपर हम एक्सपर्ट से भी बात करेंगे और भी बहुत सारे लोगों से बात करेंगे, उसके अधार पर अगले हफते फिर इसके बारे में एक ठोस निर्ने ले पाएंगे, नमस्कार.